नमस्कार दोस्तों, NIFTY चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप सबको पहले खूब कॉन्ग्रेचुलेशंस, क्योंकि हमने जैसे कल कहा था कि आपने भर भर कर पुट लेनी है और आपने, मुझे उम्मीद है कि खूब भर भर के पुट ली होंगी, क्योंकि मैंने कहा था कि पुट साइड ही रहना है, पुट ही लेनी है। सत्रह एक सौ जैसे ही टूटे खूब पुट लेना और नीचे हमें ज़्यादा से ज़्यादा टू हंड्रेड एम एम मिला, मिलेगा और वहीं हमें टू हंड्रेड एम एम मिला सोलह आठ सौ पे। तो इस तरह से हमें खूब अच्छा प्रॉफिट हुआ। लगभग अगर देखें तो 300 पॉइंट का प्रॉफिट हमें NIFTY में हुआ और bank NIFTY में भी हमें लगभग 500 से 700 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ, जिसको मैंने कहा था कि 100 एम टूटने पर सैंतीस पाँच सौ के नीचे आपने सेल कर देना है और हमें क्या मिला, नीचे छत्तीस आठ सौ तक हमें टारगेट मिल गए। तो इस तरह से हमें 700 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। तो जो दर्शक नए नए जुड़े हैं उन्हें हम बता दें, एक हमारे चैनल है जहां हम एक दिन पहले ही यहाँ आपको पता चल जाएगा कि आ, कल मार्केट कैसे चलेगी, हमने कहाँ कॉल लेनी है, कहाँ पुट लेनी है और कैसे ट्रेड करना है, और आपका सारा डर भी निकल जाएगा। तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं, नीचे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है उसे जरूर क्लिक करें। वहां पर भी हम time to time stock market के रिलेटेड अगर कोई न्यूज़ आए तो वो भी हम देते रहते हैं ताकि आपकी नॉलेज बढ़े। तो उसके अलावा नीचे डीमैट अकाउंट के लिंक दिए हैं, अगर वहां से आप अपना अकाउंट खोलेंगे तो फ्री में भी खुलेगा और उसमें आपकी ट्रेडिंग भी अच्छी होगी, आपको ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म भी अच्छा मिलेगा। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। कल हमने दो स्टॉक दिए थे, एक तो था क्रॉम्पटन ग्रीव्स, ये हमने सेल के लिए कहा था, ये एग्जैक्टली 381 पे हमने सेल किया और 369 हमें मिला। तो इस तरह से इसमें हमें लगभग 12 पॉइंट का, 12 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। एग्जैक्टली 369 इसने टच किया। दूसरा जो स्टॉक था वो था जुबिलेंट फूड। जुबिलेंट फूड को भी हमने 3007 पे सेल किया और हमें 2930 तक मिला। तो इस तरह से हमें इसमें भी लगभग 70 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ, मतलब दो स्टॉक से ही हमें लगभग 80-85 पॉइंट का भारी भरकम प्रॉफिट हुआ दोनों स्टॉक से। तो अब हम आते हैं कि आखिर मार्केट में हो क्या रहा है, चल क्या रहा है। देखिए, इस टाइम मार्केट पूरी तरह से ग्लोबल सिनेरियो की जकड़ में है। आपको जैसे पता है कि रशिया और यूक्रेन के जो तनाव पैदा हुआ है, युद्ध का खतरा मंडरा रहा है, तो उस वजह से मार्केट टूट रही है। तो मार्केट का ज़्यादातर जो टूटना शुरू हुई है वो फ्राइडे को शुरू हुई है। फ्राइडे को क्यों टूटी है? हमारी मार्केट जब क्लोज हो गई थी तो रात को जो बाइडन ने एक स्टेटमेंट दी कि 16 फरवरी को रशिया यूक्रेन पर हमला कर देगा। उसके सीआईए एजेंसी ने रिपोर्ट दी है। तो मतलब जब उसने ये बात कही अमेरिका ने, तो पूरे वर्ल्ड की मार्केट ज़ोर से गिरी और लगभग काफ़ी भारी भरकम गिरावट आई सभी वर्ल्ड मार्केट में। यही कारण था कि हमारी जो सिंगापुर निफ्टी थी वो सीधी सत्रह एक सौ नब्बे के आसपास क्लोज हुई थी फ्राइडे की रात को, और मंडे को नेचुरली वो और डाउन खुली। आखिर उसमें चल कर देखिए अब जो नए चीज़ें आई हैं सामने उसमें क्या क्या है वो सब मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि बाइडन ने सीधा टेलीफोन पे बात की है पुतिन से। बाइडन ने कहा पुतिन को कि यूक्रेन पे हमला ना करे और जो वो चाहता है तो वो हम कर देंगे। तो पुतिन ने कहा कि मुझे लिखित में यूक्रेन दे दे कि मैं कभी भी नाटो के साथ नहीं जुड़ूंगा, मुझे लिख के दे दे तो मैं अपनी फ़ौजें वापस ले लूँगा। तो उधर बाइडन ने कहा पुतिन को कि नहीं, मैं हाँ, यूक्रेन कभी लिख के नहीं देगा, तो इसलिए ऐसा नहीं हो सकता। तो फिर पुतिन ने कहा कि मैं उस पर हमला करूँगा। तो उसके इसके जवाब में अमेरिका ने कहा पुतिन को, बाइडन ने कहा पुतिन को कि अगर वो हमला करेगा तो उसके बहुत ही जानलेवा जो इसके परिणाम है वो उसे भुगतने पड़ सकते हैं रशिया को। तो मतलब बाइडन ने भी फिर पुतिन को धमकी दे दी। अब जो नया घटनाक्रम हुआ है वो मैं आपको बताता हूँ। एक चीज़ मैंने आपको बताई थी कि जो जर्मनी है वो रशिया की बोली बोल रहा है, रशिया जैसे कहता है वो वैसे बोल रहा है। अब क्या किया है अमेरिका ने जर्मनी को कहा है कि मैं तू गैस की वजह से उसकी बोली ना बोल, मैं हम तुझे गैस इधर से इस एरिए से दे देंगे, यहाँ से कतर से कतर से लाएंगे गैस और ख़ुद हम तुझे सप्लाई करेंगे, और जिस रेट पे तुझे यहाँ रशिया से पड़ती है उसी रेट पे हम तुझे दे देंगे। तो जब ये बात कही तो जर्मन अब पलट गया। अब जर्मन ने कहा है रशिया को कि अब मैं तेरा साथ नहीं दूंगा, अब अगर तूने यूक्रेन पे हमला किया तो मैं इसके तुझे गंभीर परिणाम भुगतने होंगे। उसने एक स्टेटमेंट जारी कर दी, मतलब उसने अमेरिका को बता दिया कि मैं अब आपके साथ हूँ। मतलब यूरोप सारा ही पहले ही रशिया के ख़िलाफ़ है, तो जर्मन अकेला ही था जो रशिया का समर्थन कर रहा था, वो अब उसे हटा दिया है क्योंकि वो उसे सबको पता है कि वो गैस की वजह से बोल रहा था। अब बात आती है जो नया क्या हुआ है। अब देखिए यूक्रेन का जो राष्ट्रपति है वो उसने एक लेटर लिखी है रशिया को कि उसमें लिखा है कि आप अपने सैनिक हटा दें तो जो बातचीत हम बातचीत से मामला सुलझा देते हैं, तो मुझे मीटिंग दीजिए, मैं बातचीत करना चाहता हूँ। तो अभी उसने ये लेटर भेजी है, जब हमारी वीडियो बनी है तो इस टाइम अभी लेटर भेजी है, अभी उसका जवाब नहीं आया है। तो मुझे लगता है कि रशिया यूक्रेन से एक बार ज़रूर बातचीत करेगा और हो सकता है ये मामला सॉल्व हो जाए अगर यूक्रेन मीटिंग करने के लिए तैयार हो गया। अब आगे पता चलेगा कि क्या होता है। और यही वजह है, मैं आपको चीज़ एक और दिखा दूं कि ये जो बातचीत की लेटर गई है उसकी वजह से सिंगापुर निफ्टी रिकवर हुआ है। कितने पॉइंट? चालीस पॉइंट रिकवर हो गया है, मतलब सोलह आठ सौ अठहत्तर पर आ गया है सिंगापुर निफ्टी। क्योंकि जो क्रूड है इस टाइम, जो ब्रेंट क्रूड है, जब ये बातचीत वाली लेटर गई है उसके बाद क्रूड थोड़ा सा ठीक हुआ है। पहले ये 96 पे पहुंच गया था, अब ये वापस 94 पे आ गया है। क्योंकि जितना क्रूड सस्ता होगा उतना इंडियन मार्केट भागेगी, जितना क्रूड महंगा होता चला जाएगा उतनी मार्केट टूटेगी। एक चीज़ मैं और आपकी नॉलेज के लिए बता दूं कि जितना एक युद्ध में कैश करना चाहिए मार्केट को, उतना हमारी निफ्टी ने रिकवर किया है। हमारे मतलब कहने का हमारी इंडियन मार्केट ने पहले युद्ध को काफ़ी ज़्यादा कैश एक ही दिन में कर लिया है। जितना प्रॉफिट कमाना था पुट में एक ही दिन में आप कमा सकते थे। तभी मैंने कहा था कि भर भर कर पुट लेना, क्योंकि ज़्यादातर यही उम्मीद थी कि एक ही दिन में हमारी मार्केट इस चीज़ को कैश करने की कोशिश करेगी। तो अब हम आते हैं कि कल के लिए हमारे कौन कौन से तीन स्टॉक हैं। तो सबसे पहले अतुल इंडस्ट्री। अतुल इंडस्ट्री ने एक काफ़ी बड़ा डाउन साइड ब्रेकआउट दिया है। ये देखिए, इसकी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट थी 185। 185 से ये बार बार सपोर्ट लेता था। ये देखिए 185 से बार बार सपोर्ट ले रहा है, तो ये इसने तोड़ दी। अब ये 180 पर है, तो 184 तक कोई भी जंप आया आपने सेल करना है। 185 का स्टॉप लॉस और 173 का आपका टारगेट रहेगा। दूसरा जो स्टॉक है दीपक नाइट्रेट, इसने भी अपनी सपोर्ट तोड़ी है। इसने 200 एमए के भी नीचे गैप गैप डाउन ओपनिंग दी है, तो इसलिए ये भी अब आ, सेल का एक के लायक है। तो 2080 तक कोई भी जंप आए तो सेल कीजिए। 2120 का स्टॉप लॉस और हमें नीचे 1982 और 1760 मिल सकते हैं। तीसरा जो स्टॉक है वो है लाल पैथ लैब। लाल पैथ लैब में एक भारी गिरावट देखने को मिल रही है। ये देखिए head and shoulder pattern, inverse head and shoulder pattern के हिसाब से ये लगातार नीचे की ओर जा रहा है। तो हमने इसे 2790 तक कोई भी, सॉरी 2728 तक कोई भी जंप आए आपने सेल करना है। 2790 का स्टॉप लॉस रखना है और टारगेट हमें 2530 और 2100 तक के हमें मिल सकते हैं। तो ये है तीन स्टॉक, अतुल इंडस्ट्री, दीपक नाइट्रेट और लाल पैथ लैब, तीनों ही सेल कैटेगरी के स्टॉक दिए मैंने। अब हम आगे बढ़ते हैं bank nifty. देखिए bank nifty ने जिस तरह से 50 डेमा को तोड़ा है और बैंक बैंकों के रिलेटेड जो न्यूज़ आई है जिसमें आईसीआईसीआई बैंक के काफ़ी ज़्यादा जो एनपीए है सात हज़ार करोड़ का, वो लगभग एबीजी शिपयार्ड की कंपनी में फंस चुके हैं। और आपको थोड़ी इसके बारे में जानकारी देते हैं कि ये कहानी क्या है। देखिए एबीजी शिपयार्ड ने सन 2012 में काफ़ी बैंकों से लोन उठाया था, क्योंकि वो कह रहा था कि मैंने अपने काम को एक्सटेंड करना है। और एबीजी शिप शिपयार्ड कौन सी कंपनी है? ये एक बहुत बड़ी कंपनी है, स्टॉक मार्केट में लिस्टेड।
एफ एंड ओ स्टॉक है और इसका, और ये भी बता दें इनका काम जहाज़ों, ये पोर्ट का काम है, जहाज़ बनाते हैं और उसके साथ साथ ये जहाज़ों की मरम्मत भी करते हैं। तो ये एक काफ़ी बड़ी कंपनी है ए बी जी शिपयार्ड। और इन्होंने सभी बैंकों से कर्जा लिया था। सबसे ज़्यादा कर्जा इन्होंने आई सी आई सी बैंक से लिया था। उसके बाद जो दूसरे बैंक हैं जैसे मान लीजिए फेडरल बैंक या एस बी आई बैंक या और भी कई बैंक थे छोटे छोटे, उनसे अलग अलग किसी से एक हज़ार करोड़, किसी से पाँच सौ करोड़ का इन्होंने लोन लिया था। तो 2013 तक इसने एक साल के अंदर कोई भी पैसा वापस नहीं किया। तो 2013 को इन्होंने लोन देना बंद कर दिया सभी बैंकों ने, और इन्होंने उसे एक नोटिस भी दे दिया था कि तू ये पहले अगला लोन पहले चुका दे, फिर हम आगे लोन देंगे। तो मतलब इन्होंने जो बैंक्स हैं ये ऑलरेडी अपने रिज़ल्ट में जितने भी रिज़ल्ट आ रहे थे इनके तिमाही, तो उसे काउंट करके चल रहे थे कि ये हमारा लॉस हो चुका है एक तरह के। तो ये कोई नई चीज़ नहीं है, मैं आपको पहले बता दूँ कि कुछ ज़्यादा नया नहीं है। बस ये है कि एसबीआई ने एक लेटर डाली सीबीआई को, उसको कहा कि इन्होंने जो जो लोन नहीं दिया तो उसकी जांच की जाए कि वाकई इसको लॉस हुआ है या जानबूझकर हमें कोई धोखा दिया गया है। तो इसीलिए इसे घोटाला घोटाला कहा जा रहा है। एक्चुअली ये एनपीए है, जो नॉन पे पेड अकाउंट है एक तरह का, और जिसमें ये इनका बैंकों का पैसा फंस गया है। जैसे ये ऐसे ही है जैसे कोई घर के लिए लोन ले और घर के घर का काम जो किस्तें ना उठा सके, कि अगर घर पे मान लो कोई जो कमाता है वो ना कमा सका हो और उसे लोन की किस्त नहीं भरी है, तो इस तरह का ये मामला है सारा। तो यही कारण है कि बैंकों में गिरावट आई, क्योंकि सात सात हज़ार आठ आठ हज़ार करोड़, आईसीआईसीआई बैंक सबसे ज़्यादा दस हज़ार करोड़, तो एक सेंटीमेंट तो उसका बिगड़ा ही था, पर इतना भी नहीं बिगड़ा था जितना गिर गई मार्केट। वो इसलिए कि जो रशिया यूक्रेन की वजह से bank NIFTY ज़्यादा गिरी है, और जो ये मामला है इस वजह से भी जो गिरनी थी वो दो मामले इकट्ठे होने की वजह से ये काफ़ी ज़्यादा गिर गई है। तो इस चीज़ को आपने इस व्यू से लेना है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए 50 डेमा को तोड़ देना ये काफ़ी निराशाजनक है bank NIFTY के लिए। तो अब ये सैंतीस दो दो सौ तक अगर कोई उछाल भी आता है तो आप यहाँ पर सेल ही कीजिए। सैंतीस दो सौ का स्टॉप लॉस लगाना है, ये भी ध्यान रखना। मैं ज़्यादा स्टॉप दे नहीं रहा क्योंकि अब वॉल्टिलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगी कल को, क्योंकि जब अनिश्चितता आ जाए ना फिर वॉल्टिलिटी ज़्यादा बढ़ती है। क्यों, एक तरफ वो अब रशिया यूक्रेन हो सकता है मामला ही ठंडा हो जाए तो रिवर्स भी लग सकती है। तो इसलिए सैंतीस दो सौ का स्टॉप लॉस रखना है काफ़ी स्ट्रिक्ट, और सैंतीस एक सौ पचास, सैंतीस एक सौ अस्सी तक कोई उछाल आए तो आपने सैंतीस दो सौ की पुट लेनी है, सिर्फ बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना है। और नीचे आपको टारगेट फिर छत्तीस आठ सौ दस, छत्तीस पाँच सौ सतहत्तर, three six five double seven, three six five double zero और टू हंड्रेड एम है थ्री सिक्स फोर फाइव फोर, यहाँ तक bank NIFTY गिर सकती है। जैसे ही यहाँ पे आए छत्तीस पाँच सौ के आसपास तो आप अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए। यही कारण है कि मैंने ये लाइन छत्तीस पाँच सौ की लगाई है यहाँ पे। तो छत्तीस पाँच सौ एक एवरेज बनेगी टू हंड्रेड एमा की, तो हो सकता है थोड़ा कल टू हंड्रेड एमा ऊपर आ जाएगी। वो चलती मार्केट में ये चलते रहते हैं डेमा हर टाइम। तो जैसे ही डेमा ऊपर आए, आया होगा, जहाँ पर भी डेमा होगा वहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक कर लेना। वैसे छत्तीस पाँच सौ के आसपास अपना प्रॉफिट बुक कर लेना पुट में। और कल संभल के थोड़ा ट्रेड करनी है। कल ऐसी मार्केट नहीं होगी कि हम पुट ही लेते रहे, नहीं ऐसा नहीं है, क्योंकि आपको मैंने कारण बता दिया है कि रशिया यूक्रेन का मामला ठंडा भी हो सकता है, कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि अगर बातचीत हुई हो सकता है यूक्रेन मान ही जाए कि मैं नाटो में नहीं जाऊंगा, नाटो वो लिख के ही दे दे, तो कुछ भी हो सकता है। इसलिए मार्केट फिर बड़ी तेज़ी से रिकवर भी हो जाएगी और क्रूड भी धड़ाम से गिरेगा और हो सकता है वो 88 पे आ जाए। तो अब कुछ भी हो सकता है। आज का दिन परफेक्ट था पुट लेने के लिए, जो मैंने आपको एक दिन पहले बता दिया था कि कमा लो जितना कमा सकते हो पुट में। तो अब क्या है कि यहाँ से आपको 200-300 पॉइंट का प्रॉफिट भी मिल सकता है। अब सवाल आता है कि अगर गैप अप ओपनिंग हो तो क्या ले लें? नहीं, बिल्कुल नहीं। जब तक ये 100 एमा के ऊपर ना bank NIFTY निकल जाए तब तक आपने bank NIFTY की कॉल नहीं लेनी। मतलब सैंतीस आठ सौ के ऊपर bank NIFTY निकले तब आपने सैंतीस चार सौ या सैंतीस पाँच सौ की कॉल लेनी है। स्टॉप लॉस भी सैंतीस पाँच सौ का ही रखना है और फिर टारगेट आपको क्या मिलेगा, अठतीस एक सौ पच्चीस, three eight one two five. क्यों? क्योंकि यहाँ पर है three eight one two five पे ट्वेंटी डेमा, फिर ये ट्वेंटी डेमा क्रॉस होगा तो मिलेगा three eight three four five, three eight four nine four और three eight seven two five finally. पर अभी फ़िलहाल क्योंकि bank NIFTY का ट्रेंड डाउन है, बेरिश कैंडल है, इसके नीचे जाने के चांसेस तब तक बने रहेंगे जब तक ये 200 डेमा टच ना कर ले। 200 डेमा टच करने के बाद इसकी रिकवरी की संभावनाएं ज़्यादा बढ़ेंगी, तो इसलिए थोड़ा सा आपने संभल कर ट्रेड करना है और ज़्यादा अग्रेसिव नहीं होना, ज़्यादा वॉल्यूम में पुट नहीं बाय करनी। अब थोड़ा सा संभल के पुट तभी बाय करनी है, एक बार उछले, उछल के सैंतीस एक सौ अस्सी पे आए, फिर वहाँ से नीचे गिरे, तब आपने पुट बाय करनी है। और अगर ऊपर ही निकल जाए, सैंतीस दो सौ का आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाए, तो एकदम से एंटर भी नहीं होना, वहाँ से भी गिर सकती है bank NIFTY. जब तक ये हंड्रेड एम के ऊपर सस्टेन नहीं होती, दस पंद्रह मिनट ट्रेडिंग नहीं करती, बीस पच्चीस मिनट, तब जाके आप मानोगे कि हाँ अब रिकवरी होने लगी है bank NIFTY में। तब तक आपने नहीं मानना कि बैंक, bank NIFTY रिकवर हो रही है। तो ये था सारा ट्रेड सेटअप। एक चीज़ और बता दूं कि अगर मान लो कल एक तो ये होगी, यहाँ पे हमने पुट ली टू हंड्रेड एम पे हमने प्रॉफिट बुक कर लिया। अगर मान लो छत्तीस एक सौ टूट जाता है तब फिर आपने पुट लेनी है छत्तीस दो सौ की, स्टॉप लॉस भी छत्तीस दो सौ पचास का, और नीचे जो टारगेट आपको मिलेंगे छत्तीस पैंतीस छः सौ, three five six double zero, three five five nine zero और थ्री फाइव थ्री नाइन ज़ीरो तक के टारगेट फिर आपको मिल सकते हैं। तो ये था bank NIFTY का कंप्लीट ट्रेड सेटअप। ऊपर जाए क्या करना है, बीच में रहे क्या करना है, नीचे जाए तो क्या करना है। अब हम आते हैं क्रूड पर। देखिए क्रूड थोड़ा सा संभला है तो इस पर नज़र रखें कल कैसे सुबह खुलता है, तो तभी मार्केट उस तरह से मूव करेगी। डॉलर इंडेक्स काफ़ी हाई है 96.29, ये हमारे रुपये को कमज़ोर करता है, तो ये बेयर्स के फेवर में है इस time US dollar index. India VIX काफ़ी हाई है, ये भी बेयर्स के फेवर में। अगर इतनी ज़्यादा वोलेटिलिटी हो तो तभी मैंने कहा कि अब कल संभल के ट्रेड करना। इस वोलेटिलिटी को आज ही कैश करना था, कल कैश करने के लिए काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी होना पड़ेगा आपको। उसके बाद पुट कॉल रेशियो जो है वो है 1.07, तो ये न्यूट्रल है, ये ना बुल्स के फेवर में ना बेयर्स के फेवर में। और अगर ऑप्शन चेन देखें वो बेयर्स के फेवर में, क्यों? क्योंकि सोलह पाँच सौ पर ही पुट राइटर नज़र आ रहा है, ऊपर कॉल राइटर सभी जगह पर नज़र आ रहा है। काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्रिप ली है सत्रह हज़ार पर कॉल राइटर ने। ये चीज़ दिखाती है कि मार्केट के और गिरने के चांसेस दिखा रही है कि इतनी ज़बरदस्त जो पुट राइट कॉल राइटिंग हुई है सत्रह हज़ार पर, ये देखने लायक है। और एक चीज़ और देखने लायक है कि सत्रह हज़ार पर कॉल पुट अनवाइंडिंग हुई है, मतलब सत्रह हज़ार पर वो जो मार्केट है उसे कोई भरोसा नहीं रहा सत्रह हज़ार पर। तो इससे पता चलता है कि मार्केट की ब्रेथ वीक है। तो अब हम आते हैं NIFTY पर कि NIFTY में हमने करना क्या है। देखिए NIFTY बड़े ही स्ट्रॉन्ग 200 एमा पर पहुंच चुकी है। कल अगर ये सोलह आठ सौ पर भी खुले तब भी आपने यही समझना है कि ये यहाँ से रिकवर हो सकती है, क्योंकि 200 एमा एक ऐसा डेमा होता है जी मैं जो मैंने कई बार बताया है कि यहाँ से मार्केट के रिकवर होने के पूरे पूरे चांस रहते हैं। 95 टू 98% चांस होते हैं कि मार्केट यहाँ से रिकवर हो जाए। तो इस चीज़ को हल कैसे करना है, ये हल करेंगी हमारे लेवल। तो लेवल के अकॉर्डिंग मैं आपको बताता हूँ आपने करना क्या है। आपने 200 एमा को नहीं देखना, आपने सिर्फ ये देखना है कि अगर सोलह सात सौ टूटे तब आपने सोलह आठ सौ की पुट लेनी है। स्टॉप लॉस 200 एमा सोलह आठ सौ दस का रहेगा और नीचे जो टारगेट one double six three two, one six five seven zero, one six four five zero तक के आपको मिल सकते हैं सोलह चार सौ पचास तक। मतलब अगर सोलह पाँच सौ सत्तर जहाँ मैंने ग्रीन लाइन लगाई है, इसका मतलब ये है कि ये एक बड़ी सपोर्ट है वन सिक्स फाइव सेवन ज़ीरो, जिसमें हिस्टोरिकली काफ़ी बार NIFTY ने सपोर्ट ली है। तो यहाँ पर आकर आपने अपना एक बार प्रॉफिट बुक कर लेना है। अगर सोलह पाँच सौ पचास टूटे फिर से आपने पुट लेनी है, फिर आपको मिलेगा सोलह चार सौ सत्तर, वन सिक्स फोर सेवन ज़ीरो और वन सिक्स ट्रिपल फोर तक के टारगेट, बशर्ते कि आज सोलह सात सौ टूटना बहुत ज़रूरी है। अब आती है बात, अगर यही फ्लैट हो यहाँ पे रहे तो ये नो ट्रेड जोन है, यहाँ पे बिल्कुल ट्रेडिंग नहीं करनी कुछ भी। और अगर मान लीजिए गैप अप ओपनिंग हो और ऊपर निकल जाए, ऊपर कहाँ निकल जाए तो हम ये माने कि NIFTY अब रिकवर होगी। एक तो आपने bank NIFTY का वो लेवल देखना जो मैंने बताया है कि अगर उसके ऊपर निकल जाए हंड्रेड एमा के ऊपर, तब आपने सोचना है कि हाँ bank NIFTY बुलिश है, तब आपने NIFTY भी बाय कर सकते हैं उस टाइम, क्योंकि bank NIFTY फिर NIFTY को भी खींचेगी, तो इसलिए bank NIFTY का लेवल भी आपने साथ में देखना है। और उसके साथ साथ अगर ये सत्रह जीरो तीस के ऊपर NIFTY निकले तब आपने बाय करना है दोबारा सोलह नौ सौ की कॉल, सोलह नौ सौ के स्टॉप लॉस के साथ, फिर आपको वापस one seven two double zero, one seven three one zero, one seven three five two और वन सेवन फाइव वन जीरो तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं। मतलब आपने पहले वेट करनी है कि सत्रह जीरो पचास क्रॉस होता है या नहीं। अगर सत्रह जीरो पचास क्रॉस हो जाए तब जाकर आपने ट्रेड लेनी है, वैसे ट्रेड नहीं लेनी। मतलब इस एरिया में टू हंड्रेड एम सोलह आठ सौ से सत्रह जीरो पचास के बीच का एरिया एक डेंजर जोन है, यहाँ पर आप ट्रेड ना ही करें तो अच्छा रहे। तो अब आप समझ गए होंगे कि क्या क्या कब कब करना है। ऊपर जाए यहाँ पे तब कॉल लेनी है, नीचे जाए सोलह सात सौ के नीचे तब पुट लेनी है, और यहाँ पे आपने कुछ ट्रेड नहीं करना। तो उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों का फ़ायदा हो सके और उनका नुकसान होने से वो बच सके। Thank you, धन्यवाद।